Hello guys, welcome back to my channel. आज हम jeera powder बनाना सीखेंगे और इसे घर में बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे बहुत सारी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं और जब आप इस जीरे पाउडर को किसी भी रेसिपी में यूज़ करेंगे ना दोस्तों, तो आपकी रेसिपी का टेस्ट दस गुना बढ़ जाएगा और रेसिपी इतनी टेस्टी बनेगी कि आप उंगलियां चाटते रह जाओगे। तो ऐसी ही यूज़फुल रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की टेस्टी रेसिपी। तो jeera powder बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप के आसपास साबुत jeera लिया है। आप कितनी भी क्वांटिटी में इसे बना सकते हो और इसे हम चेक भी कर लेंगे ताकि इसमें कोई काड़ी कचरा बिल्कुल भी ना रहे। तो जीरे को भूनने के लिए मैंने यहाँ एक पैन लिया है। आप चाहे तो इसे तवे पर भी रोस्ट कर सकते हो। पैन को हमें लो फ्लेम पर ही गर्म कर लेना है और उसके बाद सारा हमें jeera इसमें डाल देना है। पैन में jeera डालते ही इसे हमें लो फ्लेम पर ही भूनना है और बस इसे कंटिन्यू इसी तरीके से चलाते रहना है ताकि जो हमारा jeera है बिल्कुल भी जले ना। तो देखिए यहाँ पर हमारा jeera बिल्कुल हल्का सा गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो चुका है और बहुत ही अच्छी से खुशबू आने लगी है। तो इसी स्टेज पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और प्लेट में इसे ठंडा होने के लिए डाल देंगे। तो हमारा भुना हुआ jeera फटाफट से ठंडा होने के लिए हम इसे प्लेट में इस तरीके से फैला देंगे। तो यहाँ हमारा jeera अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे एक मिक्सी ग्राइंडर में डाल देते हैं। तो बस अभी हम इसे फटाफट से ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसे हमें अच्छे से ग्राइंड करना है और इसका हमें बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेना है। और याद रहे कि इसमें ज़रा भी दरदरापन ना रहे। और फाइन पाउडर हमें इसलिए बनाना है कि हम इसे किसी भी रेसिपी में यूज़ कर सके। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा पाउडर कितने अच्छे से ग्राइंड हो रहा है। और इस जीरे पाउडर की खासियत यही है कि आप किसी भी रेसिपी में अगर इसे डालेंगे ना दोस्तों, तो आपकी रेसिपी का टेस्ट चार गुना बढ़ जाएगा।
तो देखिए हमारे यहाँ पर jeera powder बनकर बिल्कुल रेडी हुआ है। तो चलिए फटाफट हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो चलिए इसका हम ढक्कन खोल लेते हैं और देख लेते हैं हमारा जीरा। बहुत ही बढ़िया हमारा जीरा यहाँ पर बन चुका है, आप देख सकते हो। तो देखिए कलर भी बहुत शानदार इसका आ चुका है और ये परफेक्ट बन चुका है दोस्तों। तो चलिए हम इसको पूरा अच्छे तरीके से निकाल लेते हैं। देखिए गर्मी के वजह से मिक्सर थोड़ा गर्म होने के कारण ये देखिए थोड़ा सा चिपक जाता है, तो कोई बात नहीं, इसे इस तरीके से आप निकाल ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा भुने हुए जीरे का पाउडर बिल्कुल रेडी हुआ है और इसके बाद की प्रोसेस क्या है वो भी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक प्लेट लेंगे और एक प्लेट पर एक छन्नी लेंगे और इस तरीके के छन्नी में हम हमारे पूरे जीरे पाउडर को अच्छे तरीके से छान लेंगे। आप देख सकते हो, बस इसी तरीके से हमें इसे छानना है। और जो बचा हुआ आपको jeera powder दिख रहा है ना, उसे हमें बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। इसे हम किसी भी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जीरे पाउडर को छानने के बाद jeera powder और भी बढ़िया बन चुका है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा भुने हुए जीरे का पाउडर कितना बढ़िया लग रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ पाउडर बनकर रेडी हुआ है और इसका कलर तो मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। तो पहले हम जीरे पाउडर को एक बोल में ठंडा होने के लिए रख देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा भुना हुआ jeera powder बनकर बिल्कुल रेडी है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना और रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करना। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी एक इजी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।